Pakistan vs Sri Lanka world cup का आठवां मैच और ये मैच राजीव गांधी स्टेडियम में खेला जाएगा। आपको सबसे पहले ये बात तो पता ही होगी कि आप मेरी वीडियो देख के पैसे कमा सकते हो, किस तरीके से वीडियो में आगे बताने वाला हूं। साथ में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि दोनों टीमों में से आपको किस टीम पे ज्यादा वेटेज देना है, किस टीम के प्लेयर को आपको सेलेक्ट करना है कि आपकी ग्रैंड लीग के अंदर अच्छी रैंक आ सके, क्योंकि ग्रैंड लीग के हिसाब से ये मैच काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और साथ में सबसे इंपॉर्टेंट, एक बार ये सोचो कि अगर आपको मेगा कॉन्टेस्ट को 98% डिस्काउंट में ज्वाइन करने का मौका मिले तो कितना ज्यादा आपके लिए फायदेमंद सौदा होगा। आपको ट्रस्ट नहीं हो रहा ना, इसके ऊपर बात करेंगे हम वीडियो में आगे फुल डिटेल्स में कि आपको 98% डिस्काउंट मेगा कॉन्टेस्ट यानी कि ग्रैंड लीग में कैसे मिलेगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा मैं बता रहा था कि Pakistan vs Sri Lanka का मैच जो कि आठवां मैच है, यानी कि अभी काफी मैचेस हो चुके हैं, लगभग हमें सभी टीमों का आइडिया लग चुका है कि कौन सी टीम यहां पर किस तरीके से परफॉर्म करती है। तो यहां पर यह मैच होने वाला राजीव गांधी स्टेडियम में। अगर इस स्टेडियम की यहां पर हम बात करें तो ये एक बैलेंस पिच है। आप सभी जानते ही हो कि राजीव गांधी स्टेडियम पे जितने भी मैचेस हुए हैं वो एक बैलेंस पिच के थे, ठीक है। मतलब बैलेंस पिच थी, यानी कि वहां पर बैट्समैन और बॉलर दोनों को एडवांटेज मिला है। लेकिन साथ में यहां पर हम बात करें इसके वेन्यू की, ठीक है, वेन्यू की यहां पर हम बात करें तो देखो यहां पर अगर मैचेस देखें तो लास्ट जो आठ मैचेस हुए उसमें से जिन्होंने फर्स्ट बैटिंग की है उन्होंने यहां पर आठ में से पांच बार मैच विन उन, उन्होंने किए जिन्होंने फर्स्ट बैटिंग की है, और उस रन को जिन्होंने चेस किया यानी कि जो सेकंड टाइम बैटिंग कर रहे थे उनके जीतने के चांसेस यहां पर तीन बार रहे। लगभग अगर रेशियो की बात करूं तो ये करीब करीब सेवेंटी परसेंट यहाँ इनका रेशियो बनता है जो पहले बैटिंग करता है जीतने का, और बाकी का यहाँ पर रेशियो बनता है जो सेकंड टाइम बैटिंग करते हैं, ठीक है। टाई मैचेस एक भी नहीं हुआ है। अगर एवरेज स्कोर की बात करें तो 270 से 300 के आसपास का यहाँ पर रहता है, ठीक है। तो आपके लिए सबसे पहला सवाल मैं ये पूछना चाहूंगा कि आपके हिसाब से इस मैच में कितना एवरेज स्कोर बन सकता है, ठीक है। रेंज में बताओ कि यार दो बन सकता है या फिर 270 से दो बन सकता है, comment करके बताओ। साथ में हाई स्कोर की बात करें वो बना है 350 रन चार विकेट के नुकसान पर, और लोवेस्ट स्कोर देखें तो एक रन का था, ठीक है, जिसपे टीम ऑल आउट हो गई थी। सिंपल सी बात है, इतना कम स्कोर वहां पर रहा था। अब मैं सबसे पहले बात करना चाहूंगा कि किस तरीके से आप मेरी वीडियो देख के पैसे कमा सकते हो। बहुत सिंपल है, उसके लिए आपको वीडियो को लाइक करना है, साथ में comment करना है, इस वीडियो को पूरी एंड तक देखनी है, चैनल को सब्सक्राइब करके टेलीग्राम पे फॉलो करना है, ठीक है। यहां पर मैं रैंडम लकी विनर सेलेक्ट करूंगा यूट्यूब पे लाइव आकर, जिन्हें यहां पर मैं 500-500 रुपए दूंगा, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे, जैसे भी वो चाहे। अब रैंडम विनर सेलेक्ट कैसे होंगे कि लाइक टारगेट होगा कि अगर आप इस वीडियो पे 1000 लाइक पूरे कर लेते हो तो एक विनर सेलेक्ट करूंगा, अगर 10,000 लाइक पूरे कर लेते हो या फिर जितने लाइक करते हो उसके हिसाब से विनर निकालेंगे। जैसे 10,000 के हिसाब से 10 विनर हम निकालेंगे। और यूट्यूब पर लाइव आके, दूसरों के जैसे नहीं कि मैंने बता दिया ये विनर है, बिल्कुल भी नहीं, लाइव आकर विनर अनाउंसमेंट करूंगा, ठीक है। तो जल्दी से लाइक कर लो, वीडियो पूरी देख के एक अच्छा सा comment भी कर लेना, ताकि यहाँ पर आपके जीतने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाए। देन यहाँ पर स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 200 से कम रन यहाँ पर अभी तक एक बार भी नहीं बने हैं। 200 से 250 की यहाँ पर बात करें वैसी सिचुएशन यहाँ पर तीन बार रही है, और 250 से 300 की सिचुएशन दो बार, और 300 के आसपास की सिचुएशन तीन बार, यानी कि 300 से ज्यादा रन यहाँ पर तीन बार बने हैं। अभी वाला जो मैच है मेरे हिसाब से तो वो 250 से 300 के बीच का रहेगा, क्योंकि एक बैलेंस पिच भी और अगर पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग करती है तो वो रन यहाँ पर काफी ज्यादा बना सकती है, जिसकी वजह से यहाँ पर ढाई सौ से तीन सौ का यहाँ पर हम रखेंगे, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर ध्यान रखना। और पाकिस्तान वाले जैसे आपको पता है कि यहाँ पर विकेट्स भी ज्यादा ले सकते हैं। अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करती है तो हो सकता है दो सौ से ढाई सौ के बीच भी यहाँ पर श्रीलंका का रन टारगेट दे, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर ध्यान रखना, क्योंकि आगे जैसे जैसे मैं प्लेयर को एक्सप्लेन करूंगा वहां पर ये चीजें बहुत ज्यादा आपके लिए काम आएगी, ठीक है। तो ये सिनेरियो भी ध्यान रखना। देन अब यहाँ पर अगर बात करें वेन्यू की, ठीक है, मतलब कि यहाँ का जो लास्ट खेले गए इस पिच के ऊपर मैच है उनकी यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर समझो पाकिस्तान का यहाँ पर मैच हुआ था इससे पहले, जिसके अंदर यहाँ पर इन्होंने रन बनाए थे दो सौ छियासी, जिस पे टीम ऑल आउट हो गई थी। फिर नीदरलैंड ने यहाँ पर उस रन को चेस करने का ट्राई किया, जिस पे दो सौ पाँच पे भी टीम ऑल आउट थी। और यहाँ पर जो पेशर ने विकेट लिए थे वो लिए थे बारह, ठीक है। और यहाँ पर स्पिनर ने विकेट लिए हैं कितने, छह, ठीक है। इससे पहले वाला देखें अगर इंडिया का मैच, तो यहाँ पर तीन सौ उनपचास रन आठ विकेट के नुकसान पर। फिर न्यूजीलैंड ने इस रन को बनाने का ट्राई किया, पर तीन सौ सैंतीस रन पे न्यूजीलैंड की टीम ऑल आउट हो गई थी। यहाँ पर पेसर की बात करें तो जो विकेट लिए हैं यहाँ पर चौदह विकेट लिए हैं, और स्पिनर की बात करें तो यहाँ पर तीन विकेट स्पिनर ने लिए हैं। वहीं पर इससे पहले वाला मैच देखते हैं कि उसका भी सिनेरियो क्या है। तो ऑस्ट्रेलिया का देखो तीन सौ छत्तीस रन सात विकेट के नुकसान पर, और इंडिया ने इस रन को चेस करने का ट्राई किया दो सौ चालीस रन चार विकेट के नुकसान पर, ठीक है। पेसर ने यहाँ पर विकेट कितने लिए हैं, छह विकेट लिए, और स्पिनर ने इस मैच के अंदर विकेट लिए थे पांच। समझ रहे हो ना चीजें किस तरीके से चल रही है, एक बार बताऊंगा और, पर समझो। इससे पहले वाला भी देख लेते हैं। यहाँ पर श्रीलंका ने इससे पहले मैच खेला था दो सौ बयालीस रन। देखो मैंने इससे पहले ही बता दिया था कि इसके बीच सिनेरियो बन सकता है, और अभी भी मुझे ये लग रहा है कि अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करती है तो यहाँ पर देखो दो सौ बयालीस रन के आसपास का यहाँ पर टारगेट रहेगी, जिसपे टीम ऑल आउट है, ठीक है। इंडिया ने इस रन को इजीली चेस कर लिया चार विकेट के नुकसान पर, ठीक है। इस मैच के अंदर इस पेसर ने विकेट लिए थे सात और स्पिनर ने विकेट लिए थे नौ, ठीक है। अगर टोटल यहाँ पर बात करें तो उनतालीस विकेट किसने लिए, पेसर ने यहाँ पर लिए कितने, उनतालीस यानी कि उनचालीस विकेट। और स्पिन स्पिनर ने बात करूं तो तेईस विकेट लिए थे। तो स्पिनर आप देख सकते हो किस तरह के परफॉर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक आइडिया लगा सकते हो कि आपको किस तरीके से प्लेयर को वेटेज देना है। हमें ये समझ में आ रहा है कि अगर कोई ऐसा प्लेयर हो जो अच्छा जम के खेल सकता हो, साथ में प्रेशर हो, यानी कि फास्ट बॉल फास्ट बॉलर हो, तो डेफिनेटली ये चीज का हमें फायदा मिलेगा और वो प्लेयर हमारी टीम के अंदर होना चाहिए। तो ये चीज यहाँ पर ध्यान रखना और उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना। अगर दोनों टीमों की यहाँ पर मैं बात करूं कि दोनों टीमें किस तरीके का परफॉर्म कर रही है, इनका रिसेंट फॉर्म भी देख लेते हैं। तो उस चीज को यहाँ पर समझो कि यहाँ पर दोनों टीमों ने आपस में जो मैचेस खेले, कितने खेले, सात मैच खेले, कितने, सात मैच, ठीक है। सातों के सातों मैच किसने विन किए हैं, पाकिस्तान ने, और श्रीलंका ने यहाँ पर एक भी मैच विन नहीं किया है, ठीक है। श्रीलंका ऐसी बात नहीं बुरा खेलती है, मतलब ठीक है वो बेस्ट देने का ट्राई कर रही है, पर डेफिनेटली श्रीलंका के सामने पाकिस्तान एक स्ट्रॉन्ग टीम है तो है जो है, ठीक है। इसलिए मैंने कहा था कि अगर स्ट्रॉन्ग वर्सेस वीक का यहाँ पर कॉम्बिनेशन होता है तो ये मैच ग्रैंड लीग के हिसाब से बहुत बढ़िया होता है, क्योंकि एक तरफा ये मैच होता है। अब यहां पर अगर पाकिस्तान की रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पाकिस्तान ने अपना लास्ट मैच क्या है, विन किया था। वहीं पर श्रीलंका की बात करूं तो श्रीलंका ने यहां पर अपना लास्ट मैच लॉस किया था, यानी कि वो हार गई थी। इससे पहले वाले मैचेस देखने का कोई सेंस नहीं है इतना, लेकिन फिर भी देख सकते हो इससे पहले हारी थी, उससे पहले वाला विन, उससे पहले भी हार और उससे पहले विन, ठीक है।
सेम पाकिस्तान का भी देख लेते हैं, दो मैच इन्होंने हारे हैं, एक मैच इन्होंने विन किया है और एक नॉट टू डिसाइड, ठीक है। और ला, लास्ट वाला ही देख लो कि पाकिस्तान ने विन किया था और लास्ट वाला श्रीलंका इसका खुद का लास्ट मैच हार गई थी। तो डेफिनेटली इससे भी आपको काफी अच्छा आइडिया लग गया होगा। अब वीडियो में आगे हर प्लेयर को एज ए डिटेल्स में समझते हैं, लेकिन उससे पहले मैं एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म के बारे में बात करना चाहूंगा, my eleven circle. My eleven circle यहाँ पर आपको मौका दे रहा है 98% ऑफ का। किस तरीके से कि यहाँ पर आप जैसे ही ऐप को डाउनलोड करोगे, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और comment बॉक्स में पिन कर रखा है। जैसे ही आप ऐप को डाउनलोड करते हो, डाउनलोड करने के एक घंटे के अंदर आप यहाँ पर मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हो, यानी कि जो ग्रांड लीग होती है उसको ज्वाइन करते हो, तो उसको आप 98% डिस्काउंट पे ज्वाइन कर पाओगे, ठीक है। 98% के डिस्काउंट पे ज्वाइन कर पाओगे एक घंटे के अंदर, तो डाउनलोड करके ज्वाइन कर लेना, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर आपको हर दिन बड़े बड़े प्राइस मिलते हैं, एक करोड़ है, थार है, ओडी है, बाइक है, बहुत सारी चीजें यहाँ पर आपको मिलती रहती है और साथ में कैश प्राइस भी मिलता है, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप अभी डाउनलोड करते हो और पहला डिपॉजिट करते हो, तो पहले डिपॉजिट के साथ में आप हमारा अगर कूपन कोड यूज करते हो MECNEW, तो यहाँ पर आपको मिलेगा 20% का एक्स्ट्रा कैश और साथ में यहाँ पर मिलेगा पंद्रह सौ रुपए का कैश बोनस। बहुत सारे ऑफर है आप सभी के लिए, तो जल्दी से जाओ डाउनलोड कर लो। देन यहाँ पर अब बात करेंगे कि प्लेइंग 11 की दोनों टीमों में से जो प्लेइंग 11 है वो कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्लेइंग 11 जो कि हमारे रहेंगे पाकिस्तान की टीम से, ठीक है। तो पाकिस्तान की टीम से अगर मैं प्लेइंग 11 की बात करूं तो वो यहाँ पर है इमाम उल हक, देन यहाँ पर है फखर जमान और बाबर आजम, देन मोहम्मद रिजवान, उसके बाद साउथ साकिल और इसके साथ में अहमद और देन यहाँ शादाब खान, देन मोहम्मद नवाज और अपने पास अफरीदी का ऑप्शन है, फिर हसन अली है और एक रोफ, ठीक है। रोफ भी काफी अच्छा बॉलर, तो डेफिनेटली ये हमारे यहाँ पर रहेंगे सारे के सारे 11 प्लेइंग 11, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं श्रीलंका की टीम की यहाँ पर बात करूं तो श्रीलंका की टीम से जो हमारे प्लेइंग 11 है तो उनको भी यहाँ पर हम देख लेते हैं। सबसे पहला है कुशल, इसके साथ में निशांक, देन मेंडिस और समर विक्रमा, इसके साथ में असलंका, फिर डी सिल्वा, फिर दसुन सनका, ठीक है, इसके साथ में वेलेज है, फिर कुशन रजिता है। और यहाँ पर एक चीज बता देता हूँ, इस बार पथिराना की जगह हो सकता है पथिराना तीक्षणा इन दोनों में से कोई एक खेले, इसलिए मैंने एज ए ऑप्शन के तौर पे सेलेक्ट रखा हुआ है। इसमें अभी इतना कोई कंफर्म फाइनल नहीं आया क्योंकि चेंजेस इस टीम के अंदर हो सकते हैं, क्योंकि लास्ट में ये टीम हार चुकी है, तो जिसकी वजह से यहाँ पर बॉलर्स में से चेंजेस होंगे जो बॉलर्स यहाँ पर हम देख रहे हैं, ठीक है। इसी के साथ में हम ना जो लास्ट का प्लेयर है वो है दिलशान का, ठीक है। तो ये हमारे बेहतरीन यहाँ पर ऑप्शन होंगे। एक्चुअली देखा जाए तो प्लेइंग 11 है, सभी प्लेयर को एज ए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं कि इनमें से बेहतरीन ऑप्शन कौन से होंगे और प्लेयर को भी यहाँ पर हम समझ लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम चलते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सही एक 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 प्लेयर पे डिटेल्स में बात करते हैं। अब ध्यान से समझते हैं कि पाकिस्तान टीम के जो हमारे प्लेइंग 11 है वो हमारे किस तरीके से, अब ध्यान से देखो, ठीक है, चीजों को।
कि यहाँ पर नोटिस करना सबसे पहले है ईमान उल हक। ईमान उल हक के बारे में मैंने आप सभी को क्या कहा था कि अगर ये प्लेयर जम जाता है तो बहुत अच्छा खेलेगा, या फिर इसका अगर विकेट उड़ा मतलब विकेट गया तो बहुत मतलब जल्दी विकेट गिरता है। तो लास्ट टाइम भी ये हुआ, देखो पंद्रह रन बना के प्लेयर अपना आउट हो चुका था, जो कि मैंने आपको बताया था कि अगर विकेट गिरा तो जल्दी कट उड़ेगा, ठीक है विकेट। लेकिन इस मैच के अंदर, इसलिए मैंने बोला था स्किप कर दो क्योंकि वो अपन सिचुएशन देखते हैं, लेकिन अभी जो मैच है वो श्रीलंका के सामने है, तो ये प्लेयर हम स्किप नहीं करेंगे बल्कि अपनी टीम के अंदर शामिल करेंगे इस प्लेयर को। इसी के साथ में फखर जमान की बात करें तो लास्ट मैचेस इसके रिसेंट फॉर्म की अगर हम देखें तो वो इतना कुछ खास नहीं है। अगर आप देखो 12 22 लास्ट मैच का जो 12 ही था, इससे पहले भी देख लेते पुराना तो 22 4 27 20 14 27, इतना कुछ खास नहीं है। हो सकता है कि अगर टीम के स्कोर कम बने तो ये player as a dream team के अंदर आ सकता है, लेकिन इस चीज को देख के आप इतना कह सकते हो कि प्लेयर ड्रीम टीम में नहीं आएगा क्योंकि 50 ओवर का मैच है, ठीक है। तो ये चीज को यहाँ पर ध्यान में रखना। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस प्लेयर को भी स्किप कर देना है, लेकिन हाँ ईमान उल हक इस मैच के लिए आप शामिल कर सकते हो, ठीक है। देन यहाँ पर बात करें बाबर आजम की, तो लास्ट मैच में जल्दी विकेट गिर गया था, आपको पता है कि तीन विकेट लगातार गिरे थे पाकिस्तान के, लेकिन हाँ इस मैच के अंदर आप बाबर आजम पे वेटेज दे सकते हो एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पे, ठीक है। काफी अच्छा प्लेयर है और ये जब जमता है तो यहाँ पर देखो जब स्ट्रॉन्ग वर्सेस वीक टीम का यहाँ पर मैच होता है तब यहाँ पर एक सौ इक्यावन रन भी इसने बनाए हैं, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर हमें दिखा रही है कि किस तरीके की इसके प्लेयर परफॉर्मेंस है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी एक बेहतरीन ऑप्शन होगा। साथ ही में मोहम्मद रिजवान की यहाँ पर बात करें तो इस प्लेयर को स्किप मत करना, एज ए वाइस कैप्टन के लिए सबसे बढ़िया ऑप्शन है, ठीक है। तो वाइस कैप्टन के लिए आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो। तो दोनों के दोनों प्लेयर हमारी टीम के अंदर होंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए दोनों बेस्ट है, बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान की बात करूँ तो एज ए वाइस कैप्टन के लिए एक बेहतरीन ऑप्शन ही बनता है, ठीक है। इसके साथ में साउथ की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर अगर इसका रेशन फॉर्म देखें तो लास्ट मैच में 58 रन ड्रीम टीम का प्लेयर है। ऐसे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए तो चलो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन हाँ आपकी टीम के अंदर ये प्लेयर होना चाहिए। देन यहाँ पर बात करें अहमद की, तो देखो नौ रन के साथ में एक विकेट लिया था, इससे पुराने वाले मैचेस में भी काफी अच्छा किया, एक बार सैंतालीस रन में तीन विकेट भी है। ये प्लेयर अगर एक विकेट भी ले रहा है तो डेफिनेटली अपनी टीम के अंदर आप शामिल कर सकते हो, लेकिन विकेट्स में नहीं, मेरे को नहीं लगता कि इतने ज्यादा गिर सकते हैं इस मैच के अंदर, क्योंकि डिपेंड करता है अगर बैट्समैन ज्यादा हावी है या फिर बॉलर ज्यादा हावी है, ठीक है। अगर यहाँ पर पाकिस्तान की टीम अगर पहले बैटिंग करती है तो यहाँ पर अहमद को मैं यहाँ पर अपनी टीम के अंदर शामिल करूंगा। अगर श्रीलंका की टीम यहाँ पर पहले बैटिंग करती है तो अहमद मेरी टीम के अंदर शामिल नहीं होगा, ठीक है, मैं इसको स्किप कर दूंगा। और ग्रैंड लीग की रिस्की टीम अगर मैं बना रहा हूं तब हो सकता है कि इसको मैं वेटेज दूं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये चीज क्लियर कर देता हूं बहुत इजीली। देन यहाँ पर शादाब खान की अगर मैं बात करूं तो देखो शादाब खान को आप अपनी टीम के अंदर शामिल कर सकते हो, ग्रैंड लीग के लिए एक रिस्की ऑप्शन आपके लिए रहेंगे, ठीक है। देन यहाँ पर मोहम्मद नवाज की यहाँ पर बात करें तो ये प्लेयर अपनी टीम के अंदर शामिल कर देना, ड्रीम टीम का प्लेयर है, लास्ट परफॉर्मेंस भी देख सकते हो थर्टी नाइन रन उनचालीस रन के साथ में एक विकेट, तो ये प्लेयर आप अपने टीम में रख सकते हो। देन यहाँ पर शाहीन अफरीदी की बात करें तो शाहीन अफरीदी हर मैच के अंदर एक से दो विकेट लेता है डेफिनेटली, तो इस मैच के अंदर भी डेफिनेटली इसको हम अपनी स्मॉल लीग की टीम के अंदर रखेंगे। और अगर ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो उसके अंदर बहुत ज्यादा रिस्की होगा, तो ग्रैंड लीग टीम से आप स्किप कर सकते हो। स्मॉल लीग खेल रहे हो तो आपको अपनी टीम के अंदर इस प्लेयर को रखना है।
हसन, अगला प्लेयर की बात करें हसन अली, लास्ट मैच में भी दो विकेट लिए हैं और एक से दो विकेट या तीन विकेट भी ये मैचेस के अंदर लेता है, तो ये चीज यहां पर मैटर करती है। और ये ध्यान में रखना कि हसन अली या फिर अफरीदी, इन दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट करना है स्मॉल लीग के अंदर, दोनों के साथ में मत जाना, ठीक है। पर्सनली रिकमेंड करूँ तो शाहीन अफरीदी यहाँ पर अच्छा ऑप्शन है, तो शाहीन अफरीदी के साथ में स्मॉल लीग की टीम के लिए जा सकते हो। आखिरी प्लेयर हमारा राउफ की बात करें, लास्ट मैच में यहाँ पर तीन विकेट लिए हैं जो कोई कम नहीं होते, ठीक है। तो ये प्लेयर अभी काफी अच्छा फॉर्म में है वर्ल्ड कप के अंदर, तो इस प्लेयर को ले लेना क्योंकि इससे पहले ये फॉर्म में नहीं था, लेकिन उससे पहले देखो चार विकेट, तीन विकेट, दो विकेट लगातार भी लिए हैं। तो इस मैच के अंदर तीन विकेट लिए हैं तो मतलब लास्ट मैच में तीन विकेट लिए हैं तो हो सकता है इस मैच के अंदर भी एक से दो विकेट ये प्लेयर ले ले, तो जिसकी वजह से इसको यहाँ पर अपनी टीम के अंदर शामिल करना है। अब यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं श्रीलंका के प्लेयर्स हैं, उनकी लास्ट परफॉर्मेंस किस तरीके रही है। सबसे पहले कुशल का देखो, लास्ट मैच के अंदर सात रन पे प्लेयर आउट हो गया, ठीक है। तो सीधी सी बात है, अभी भी मैं इस मैच के अंदर रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि कुछ खास परफॉर्मेंस यहाँ पर नहीं दिख रही है इसकी रिसेंट में। अगर लास्ट पांच परफॉर्मेंस भी देखें, ये प्लेयर अभी फॉर्म के अंदर नहीं है स्मॉल लीग टीम के अंदर, तो मैं अपनी टीम के अंदर इसको शामिल बिल्कुल भी नहीं करूंगा। सिलेक्शन रेशियो बहुत ज्यादा इसका कम है, ठीक है। उसके बाद में निशांक का यहाँ पर बात करें तो लास्ट मैच जीरो पे आउट हो गया था, बिल्कुल भी इस बार भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस प्लेयर को शामिल यहाँ पर मत करना, ठीक है। हो सकता है अच्छा करे, लेकिन देखो अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो और तीन से ज्यादा टीम बना रहे हो, ठीक है, एक दो तीन से ज्यादा चौथी पांचवी टीम बना रहे हो, तब जाके निशांक को अपनी टीम के अंदर शामिल करना है, क्योंकि तब सिलेक्शन रेशियो इसका बहुत कम होगा और ये प्लेयर अगर चल गया तो आपको ग्रैंड लीग में बहुत अच्छी रैंक ला के देगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्लेयर की बात करते हैं तो मेंडिस, ठीक है। मेंडिस ने लास्ट मैच में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, सेवेंटी सिक्स रन बनाए थे इसने, और इससे पहले वर्ल्ड कप से पहले की परफॉर्मेंस भी देखे तो वन फिफ्टी एट, बाईस, सत्रह, इक्यानवे, बहुत अच्छा प्लेयर है, फॉर्म में भी है, एज ए वाइस कैप्टन के लिए काफी अच्छा ऑप्शन है श्रीलंका की टीम से, ठीक है। तो एज ए वाइस कैप्टन के तौर पर सेलेक्ट कर सकते हो, और इस प्लेयर, ये जो प्लेयर है ड्रीम टीम के अंदर भी होगा, तो इस चीज को भी ध्यान रखना, ये प्लेयर आपकी टीम के अंदर होना चाहिए। देन यहाँ पर समर विक्रमा की बात करें तो तेईस, सोलह, अड़तालीस, सत्रह, तिरानवे, देख रहे हो ना, इसकी परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी है, काफी अच्छा खेलने का ये दम रखता है, ये चीज ध्यान रखना। तो ये दोनों के दोनों प्लेयर आपकी टीम के अंदर होने चाहिए। अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो समर विक्रमा को स्किप कर लेना, लेकिन मेंडिस को तो शामिल करना ही करना, और अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो समर विक्रमा को भी अपनी टीम के अंदर शामिल कर देना। देन यहाँ पर असलंका की बात करें तो इसका भी देख सकते हो आप, 79 रन लास्ट मैच में, इससे पहले वाले में भी काफी मतलब एवरेज था, लेकिन लास्ट मैच तो काफी अच्छा फॉर्म में खेला है, और हो सकता है, मुझे लग रहा है कि असलंका आउट हो सकता है जल्दी, ठीक है। तो देखते हैं मैच के अंदर क्या होगा, ठीक है। देन दी सिल्वा की बात करें तो 11, इससे पहले 28, 55, 4, तो ये प्लेयर आप स्किप कर सकते हो। देन यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, सनागा की बात करें, ये प्लेयर आप अपनी टीम के अंदर शामिल करना, काफी अच्छा प्लेयर है। और वेल की बात करूँ तो वेल को मैं पर्सनली स्किप करूंगा, अपनी टीम के अंदर नहीं रखूंगा, डेफिनेटली विकेट्स लेता है, बट इस मैच के अंदर मेरे को ज्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा इस, क्योंकि इसकी जगह पे मेरे पास और भी अच्छे ऑप्शन है। मेरे को बाईस में से ग्यारह प्लेयर सेलेक्ट करने हैं, तो मेरे पास बहुत सारे ऑप्शन है, उन बाईस में से मैं जिन जो मुझे लगेंगे कि हाँ भाई इन प्लेयर को लेना चाहिए उन्हीं को यहाँ पर मैं लूंगा, ठीक है।
देन यहाँ पर रजित क्वेश्चन हमने रजिता की बात करें तो लास्ट मैच में एक विकेट ले रखा है, ठीक है, कोई इशू नहीं, बहुत सही था। और पथिराने की बात करें सेम है, यहाँ पर एक विकेट है, तो आप देख सकते हो इन दोनों में से किसी एक को सेलेक्ट कर लेना, दोनों को मत लेना, ठीक है। और अब यहाँ पर एक एक्स्ट्रा प्लेयर दिया है क्योंकि मुझे लग रहा है कि इसके अंदर काफी चेंजेस हो सकते हैं, क्योंकि दिलसन का यहाँ पर मौका मिल सकता है, ठीक है। इसके लिए लास्ट पॉइंट्स की बात करें तो दो विकेट, जीरो विकेट, जीरो, एक विकेट, तो प्लेयर डेफिनेटली इसके ऊपर अगर ये खेलता है तो डेफिनेटली इसको मैं वेटेज दूंगा, इसको अपनी टीम के अंदर शामिल करूंगा, ठीक है। देन यहाँ पर तीक्षणा की बात करें तो इसके ऊपर तो कोई डाउट ही नहीं, ये प्लेयर आपकी टीम के अंदर होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर वीडियो में आगे चल बढ़ते हैं और समझते हैं हमारी टीम को कि जो टीम यहाँ पर मैं बना रहा हूँ वो मैं किस हिसाब से बना रहा हूँ और क्या उसके अंदर कॉम्बिनेशन और रेशियो रख रहा हूँ, ठीक है। लेकिन उससे पहले अभी तक अगर आपने माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो सबसे पहले माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड कर दो, क्योंकि 98% का डिस्काउंट मिल रहा है, ढेर सारे अलग अलग यहाँ पर आपको प्राइसेस मिलते रहते हैं, साथ में आपको पंद्रह सौ रुपये का ज्वाइनिंग कैश बोनस भी मिलेगा, तो बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले तो माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड कर दो। अब यहाँ पर अगर इस टीम को बात करें, लेकिन उससे पहले हाँ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और comment बॉक्स में भी पिन कर रखा है, ठीक है। मैंने आप वीडियो देख लो, उसके बाद आराम से डाउनलोड कर देना, क्योंकि वो एक घंटे के अंदर 98% का डिस्काउंट का ऑफर वो एक घंटे के, मतलब एक घंटे का उसमें टाइम है। आपको जैसे आप रजिस्टर करोगे उसके एक घंटे तक यहाँ पर सभी नए यूजर्स को 98% का डिस्काउंट मिल जाएगा मेगा कॉन्टेस्ट के अंदर, ठीक है। तो आराम से उसको डाउनलोड करके ज्वाइन कर लेना। फाइनल टीम यहाँ पर मैंने बताई दी, इस टीम में कोई भी चेंजेस होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है। देन यहाँ पर बात करते हैं हमारी टीम को, तो यहाँ पर देखो विकेट कीपर, तो विकेट कीपर के तौर पे मैंने रिजवान और मेंडिस को यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है। बैट्समैन में से मैं जा रहा हूँ बाबर आजम, इमान उल हक और साथ में असलंका, ठीक है। ये तीनों के तीनों को मैं वेटेज दे रहा हूँ। यहाँ पर ऑलराउंडर की अगर मैं बात करूँ तो ऑलराउंडर के तौर पे एस खान, फिर शनका और डी सिल्वा, ठीक है। मैंने बोला था वीडियो में डी सिल्वा को आप स्किप कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैंने वेटेज दे रखा है क्योंकि एज ए रिस्क मैं ले रहा हूँ, ठीक है। देन बॉलर्स की बात करें तो अफरीदी है, रौफ है और पथिराना है, ठीक है। तो ये हमारे 11 के 11 जो मैं सेलेक्ट करने वाला वो प्लेयर हो गए। कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने बता दिए हैं कि वीडियो में कि किस किस को आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर सेलेक्ट करना है। देन यहाँ पर बात करें बाबर आजम है और साथ में एम रिजवान, इन दोनों को मैंने आपको पहले बता दिया था कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर सेलेक्ट कर रखा है। अगर आप रिस्की प्लेयर की बात करो तो देखो ईमान उल हक यहाँ पर रिस्की प्लेयर का ऑप्शन रहेगा। देन यहाँ पर आप चाहो तो अपने एस खान एज अ बहुत ज्यादा रिस्की के तौर पर सेलेक्ट कर सकते हो और अफरीदी को एज अ वाइस कैप्टन के तौर पर रिस्की प्लेयर के तौर पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये सारे प्लेयर हमारे हो जाएंगे, ठीक है। अपनी टीम को यहाँ पर आप बनाना, जो भी चेंजेस करना चाहो कर लेना। आई होप इस मैच के अंदर आप काफी अच्छा पैसा कमाओ, ठीक है। वीडियो के आखिर में मैं बस यही कहना चाहूंगा, ठीक है, जो ध्यान से सुन लो कि इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है तो जिम्मेदारी से खेलें।